तो दोस्तो अगर आप paid for articles पर article लिखना सीख गए हैं और guys वहां से आपको कोई result नहीं मिला तो आपको इस video में मैं आपको एक ऐसी website के बारे में बताऊँगा जो आपको paid for articles से काफी कई गुना जादा pay करेगी guys बस फर्क इतना है कि आपको वहाँ अच्छी से वहाँ पर work करन हैं and guys अगर यह website आपको काम नहीं करती तो कोई issue नहीं है बट मेरा यहां पर अच्छा खासा काम चला है guys पिछली वीडियो में मैंने आपको medium.com से कैसी traffic नहीं यह बताया था बट आप लोगों के बहुत सारी questions आयते वो इस वज़े से guys कि आप उसे सईसे use नहीं कर पा रहे थे because मैं भी guys इस चीज को use कर रहा हूं and you can see my dashboard and दोस्तों मैं इस वीडियो में argument नहीं कर रहा आपसे तो मैं आपको इस वीडियो में एक website की ओर लेके चलता हूं जो के बहुत अच्छी है और अगर आप यही content वहाँ पर write करते हैं but सिर्फ difference इतना है कि आपको वहाँ पर profile ब आपको मिलने वाली है like अगर आ फाइवर अबर्क या किसी ओल प्रिटफर्म पर वर्क करते हो तो वहाँ पर आपको इतना नहीं मिलता है और दोस्तों बस आपको simply क्या करना है या तो translate करना है या content writing करना है जो कि आप for articles पर करते थे and या आपको logo design करना है या कुछ भी data entry व आपको वर्क करना है तो without wasting any more time and guys चलते हैं वीडियो की तरफ सो guys सबसे पहले तो आपको यह link description मिल जाएगा इस website का नाम है people per hours guys बहुत अच्छी website से यह मैंने बहुत अच्छे से try वी किया है and you can see guys सबसे पहले मैं आपको step by step इस website के बारे मैं सब कुछ समझा दे रहा हूं guys और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको यहां से बर्क कैसे मिलेगा and आपको login कैसे होना है किस तरीके से क्या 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 आपको professionally अपनी profile जो है वो create करना है then firstly आप यहां पर देख पा रहे होंगे writing and translate सबसे पहले हम writing and translate पे click करके देख लेते हैं because हम paid for articles पे इतने सार राइटिंग करते थे इतना सारी महनत करते थे उसके बाद भी result नहीं मिलता था paid views कहीं गायब हो जाते थे but guys काफी वार ऐसा नहीं होता और कुछ वार हो जाता है बग बगएरा कुछ system systematically technically issue के वजह से but यहां पर ऐसा नहीं है so दोस्तों यहां पर देखे write and translate पर हमने click कर दि यहां पर देखे content writing को simply मैं इस पर click करके आपको थोड़ा deeply यहां से इसके बारी में समझा देता हूँ आप यहां से भी अच्छी खासी अपनी revenue generate कर सकते हैं आप दो तीन मन्त लग जाएंगे but guys यहां से जो revenue generate होगी वो YouTube नहीं देता और कोई platform नहीं देता guys तो यहां पर simply हम देख लेते हैंगे इस देखिए सबसे कम articles सबसे only 1000 वहां पर वो 500 से 2000 तक के words यहां पर write करवा लेते थे उसके बाद भी हमें कोई result नहीं मिलता था guys and you can see now here write professional 1000 word articles after researching so guys यहां पर देख मारें यह 1000 word articles के type करने के इन्होंने अपनी value यहां पर 25 डॉलर रखी है so guys अगर हम 25 डॉलर यहां पर convert करते हैं तो आप देख पारेंगे एक article का हमें 1861 रूपीज हमारे बनते हैं Indian currency में so guys यह काफी अच्छी website है and यह तो हमने only weakness के लिए बताया फ्रेसर के लिए because आप अभी weakness होगें यहां पर तो आप easily से अपना अगर इन्होंने 15 यहां पर डाल लगा है तो आप 5, 6, 8, 10 से start कर सकते हैं guys 10 से 1 post start कर सकते हैं अगर आप यहां से अच्छी से work करते हैं तो आपको यहां पर देख पा रहे है तो 4.9 इसी तरीके के यहां पर 5.0 यहां पर आपको star मिलते है जो भी यहां पर work करवाता है वो आपको star देता और आपकी work के वारिये में comment करता है उससे देखके आपको दूसरा work भी मिलता है एंड राइटिंग करते चले आयो paid for articles पर या कुछ भी आप लिखना चाहते हो so guys यहाँ पर हम simply data entry का भी work देख लेते हैं किस type की data entry है and कितना pay करते हैं यह तो हम अगर सबसे पहले यहाँ पर high देखें guys data entry यहाँ पर हम relevance पर किलिक करके अगर हम high देखें तो यहाँ पर बहुत सारे जो professionals वैटे हैं उनका rate बहुत ज्यादा high है अब आप यहाँ पर देख पा रहे हैं यह 160 and American people global rank I mean यह कुछ भी आपको यह सब कैसे बनाना यह सब मैं इस video में cover करने की courses करूंगा अगर नहीं हो पाएगा guys तो next video बहुत जल्दी लेके आऊंगा because मैं आपको basic सा अभी इसके वारे में only inform कर रहा हूं और समझा रहा हूं कि यह चीज उससे ज्यादा अच्छी है so guys आप देख पा रहे हैं यह कोई beginners है and $20 से यह provide any type of data in maximum 5000 वर्ड guys आराम से आप घर पर बैटके कर सकते हैं अगर आपको एक वार यहां से work मिले लगा तो आप क्या कर सकते हैं कि आप यहां पर आप तो work करेंगे यह आप दूसरों को work देखे उन्हें थोड़ा बहुत pay करके और यहां पर assignment submit करके बहुत अच्छी खासे revenue जन्नेट कर सकते हैं बस फर्क इतना है कि हमें थोड़ी knowledge की जरूरत पड़ेगी या जो भी है guys अगर हमें घर से बैटे और professionally work थोड़ा अच्छा मिला है तो थोड़ी तो हमें अपनी knowledge increase करनी होगी उसे लेके तो guys overall मेरा कहनी का मतलब only इतना है कि आप अगर paid for article से अच्छी खासी revenue जन्नेट नहीं कर पा रहे हैं तो आप यहां पर work करें ठीक है तो यह मैंने only आपको recommend किया था guys अगर आपको एक dedication के साथ इस पर वीडियो चाहिए पूरा dedicated full process full कैसे आपको create करना कैसे work मिलेगा तो अगर ज्यादतर maximum comments करते हैं तो मैं आपको next video में पूरा profile अच्छी से किस तरीके से decorate करना हैं जिससे आपको work मिले and guys इसमें बहुत कुछ है तो इस बज़े से मैं एक video में पूरा कुछ cover नहीं कर पाऊँगा वीडियो ज्यादा long हो जाएगा जिससे आपकी लिए भी बहुत ज्यादा boring होगा so guys इस video में बस इतना ही next video में आपको ये बता हुआ कि कैसे आपको profile अपना create करना है and then कैसे आपको अपना first assignment यहां से लेना है so guys अगर आपका एक दी assignment यहां से clear हुआ ना तो आप paid for articles पे कितना भी बढ़ करो guys उससे 10 गुना ज्यादा आप यहां से earning कर सकते So guys इस video में बस इतना ही and thanks for watching this video and आपको मिलते है next video में आपकी किसी topic के साथ तब तक के लिए guys जैहिंद and bye bye